Hello everyone, मैं हूरूभी और आप सभी का तारा मदू डाइरीज में बहुत बहुत स्वागत है तो आज की इस वीडियो में जो कि एक लाइव की तरह में आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैं आपको गर्मियों में कैसे आप अपनी क्रीम को स्टिफ रख सकते हैं वो मेल्ट ना हो, वो फ्लार बनाने में गिरे नहीं, फिसले नहीं और स्टेबल बनी रहे भले ही आप किसी भी AC या नौन-AC रूम में काम कर रहे हो, आपकी क्रीम का टेक्शर गरबढ़ाए नहीं देखें फ्रेंड्स, गर्मियों में क्रीम के साथ काम करने में थोड़े से हमें special attention की जरुत होती है जैसे हम winters में काम करते हैं, वैसे हम गर्मियों में काम नहीं कर सकते हमें थोड़ा सा ध्यान रखना होगा क्रीम एक ऐसी चीज़े जो बहुत sophisticated है, बहुत जल्दी हातों की गर्माहट से भी वो melt होने लगती है और कभी-कभी हमारा पूरा केक जो है वो थोड़ी सी क्रीम के texture के वज़े से गरबढ़ा सकता है और finishing नहीं भी दिख सकती है यहीं पर अगर आपने क्रीम को ओवर विप कर दिया तो भी आपको परिशानी आ सकती है, केक की finishing उतनी अच्छे से नहीं दिखेगी तो मैंने promise किया था कि मैं गर्मियों में ही इस session को लाऊंगी तो अभी गर्मिया थोलकी अलकी start हो गई है, हमारे यां तो हो गई है और अभी आपको मैं ऊपर camera on करके दिखाती हूँ, ना मेरे इस room में कोई AC है, ना कोई cooler है, ना कोई fan भी on है, fan एकदम off है और ऐसे ही मैं अपने गर्मियों में भी काम करती हूँ, क्योंकि मैं YouTube पर वीडियो डालती हूँ, अगर मैं fan चलाऊंगी तो मेरे वीडियो की जो clarity उसमें disturbance आता है, तो हमेशा मैं यहीं पर काम करती हूँ, मैं देखा होगा मेरा table पर setup और मेरे कमरे में कोई AC fan नहीं चलता, पर बार-बार मेरी दोड़भाग होती रहती है, कैसे होती रहती है, सारी जानकारी आज के इस live में या वीडियो में जो भी आपको मिल करने के बाद आगे आने वाली गर्म में आपको कोई भी दिक्कत आएगी, इसकी मेरी full-on guarantee और आप याद रखेंगे कि फलाने चैनल पर उसने जो बताया था वो आज तक मैं follow कर रही हूँ, मैं इतनी honesty से आपके साथ आज अपनी सारी tricks शेयर करने जा रही हूँ, तो मेरी request ह प्लीज इस वीडियो को end तक देखेगा, और मेरी बताई हुई tips, tricks को follow करके देखेगा, क्योंकि यह मैंने कहीं से सीखी नहीं, मैं खुद इन पर काम करकर के, जो जो मुझे अपनी गलतियों से सीखने को मिला है, मैंने वो सिखाई है, और वाकरी में वो fruitful भी रही है, उन प अच्छे से अगर वो setup हुई होगी, तो गड़बर नहीं होगी, तो सबसे पहले friends, कैमरे को थोड़ा पास कर देती हूं, so that मैं आपको अच्छे से हड़ चीज दिखाता हूं, सबसे पहली जो बात आती है, वो आती है cream, भाई हम cream concealer, तो whipping cream market में बहुत सारी मिलती है, online यह न normal room temperature पर आ गई, काफी देर तक रही, तो वो खुद बोगुद खराब हो जाएगी, वो फिर नहीं विप होगी, चाय बहले है आप उसको ला करके freezer में रख दे, और अगर आप कहीं दूर दराज गाओं में रहते हैं, दूर से cream लाते हैं, और वो कम से कम room temperature पर आकर एक हम क्या करें, हमें cake तो बनाना है, तो फिर market में whipped cream के powder भी available है, बट देखिए, सीधी honesty से बतारी हूं, उसका taste, इसके taste से फरक आएगा, वो आपको costly पड़ेगी, क्योंकि जो एक छोटा सा packet भी होता, उससे थोड़ी ही cream बनेगी, जब कि ये आपको काफी सारा result देगी, तो एक आदा केजी cake में ही आपको जो cost पढ़ने वाली है whipping cream के powder से, उससे ये कहीं ज़्यादा सस्ती पड़ेगी, बट अगर आपके पास choice नहीं है, तो फिर आपको उसी के ऊपर जाना पड़ेगा, उसके लिए और कोई option नहीं है, तो दूसरी बात आती है whipping cream का selection, तो देखिए कोई भी cream आप market से मगाईए, बस चेक कीजिए उस पर premium लिखाओ, अगर वो premium है friends, तो उसके अंदर इतनी अच्छी consistency होगी, कि वो आसानी से melt नहीं होगी, उसके अंदर जो saturation fat point है, वो इस तरीके से set up होगा, कि वो melt नहीं होगी, even आप हलके फुल के गर्म temperature पर भी रखे, त यह ट्रोपोलाइट आप इसके packet के पहचान कर लीजिए, this is the best cream I have ever met, यह इतने अच्छे response देती है, गर्मी में, winters में, और taste में भी मतलब, full on 100 number है इसके, रिच्चेस को 110 है मेरी तरफ से, बट यह भी 100 पर आती है, और इस पर आप देख सकते हैं, उपर लिखा हुआ है premium, तो यह cream premium हो जाती है, ट्रोपोलाइट की, यह best है, यही पर ट्रोपोलाइट की ही देखिए, यह है eco-trop, बट इस पर कोई premium नहीं लिखा, और 20 रुपे यह सस्ती भी आती है, इससे भी आप काम कर सकते हैं, और यह भी अच्छी है, खाने में भी अच्छी है, अगर चॉकले premium अब ले लेती हूँ, उसको पहले ही ले लेती हूँ, छे साथ डबे और अपने freezer में store करती हूँ, अब देखे मार्केट से आप यह cream लिया है, जो भी premium आपके आसपास जो मिलती है, डिलाइट मिलती है, ट्रोपोलाइट, सन विप, स्टार विप, इस सब अच्छी कंपनी क cream है, Amul की भी friends से एक whipping cream आती है, मैंने कभी use नहीं की है, बट जिन्होंने भी use कि है, उसके response मुझे अच्छे नहीं बताए, मेरे आप तो वैसे मिलती नहीं है, कभी मिली तो उसको भी आपको वीडियो बना के बताऊंगी, हो सकता है उसके beating में कोई और चीज होगी, बट बहुत मुश्किल भी है, बहुत tricky भी है, तो इस से अगर आप cream बना रहे हैं, तो फिर दूसरी एक process follow कीजेगा, अगर मुझे मिली और आपने request की, तो मैं जरूर इस पर भी video बनाऊंगी, बट बहुत tricky process है, जिन लोग को ये नहीं मिलती ना, वो लोग बिचारी ये try करते ह हैं, तो उनके लिए भी video जरूर लाऊंगी, बट इसका method बिलकुल अलग है, इसको आप अभी side में रख दीजे, हम इन ही की बात कर रहे हैं, तो इन में से कोई भी cream आप whip कर सकते हैं, जैसे मैं ये खुला हुआ पकेट है, ये ही use करने वाली हूँ, अभी ये थोड़ी सी मै अगर बरफ के crystal भी है ना, तो भी आप whip कर सकते हैं, बट विंटर्स में नहीं, विंटर्स में थोड़ी पतली होनी ही चाहिए, और ये texture मौसम पे depend करता है, क्योंकि गर्मी में गर्मिया महुत ते, जह हम बरफ वाली cream भी whip करेंगे, तो धीरे से वो थोड़ी देर में melt होई अगर दर दीवार पर खराब होगी, मेरी पूरी दीवार खराब हो चुकि है, क्योंकि मैं ऐसे ऐसे whip करती हूँ, कभी थोड़ी भी करनी पड़ती है, emergency में, तो हमेशा बड़ा बरतन चूज करें, steel का करें, plastic का करें, aluminium का बरतन यूज ना करें, उससे cream आपकी काली हो सकते ह है, texture खराब हो सकता है, जो blades होते हैं, वो aluminium के साथ, rub करकर के आपके cream की अंदर भी उसके कुछ particles आ सकते हैं, जो कि आपकी health के लिए भी हनिकार हो सकते हैं, तो avoid aluminium utensil, try for steel और plastic container, जो भी food grade आप यूज करते हो, बड़े size का, छोटा नहीं, ठीक है, अब बारी आती है, दूसरी की cream को whip कैसे करें, तो देखिए, इसके लिए बहुत सारे option है, electric beater है, सस्ते वाला, 60-70 रुपे का, दिखाते हैं, ये भी है, और stand mixer भी है, ये सबसे सस्ता साधन है, 60-70 रुपे का आ जाएगा, बट हाथ के डोले शोले खुब बन जाएंगे, क्योंकि बहुत मैनत करनी पड तो शुरुआत अगर कर रहे हैं, तो कोई बात नहीं लिया ये, दो-तीन केक के पैसे अगर कठे हो जाएं, तो फिर बीटर जरू ले लिजेगा, electric वाला, और वो कौन सा लेना है, वो भी बताती हूँ, मेरे पास देखिए, दो साल पूराना मेरा, ये प्रेस्टीज का जब भी भी आप electric बीटर लेने जाएं, ये आपके पास है, तो ध्यान से सुन लिजे, आपका बीटर, जो भी जिस्टी भी चीस से आप बीट कर रहे हैं, वो 300 वाट से ज्यादा, या 300 वाट का होना चाहिए, उससे कम का अगर आपके पास है, तो आपको मुसीबते आएंग होगी, एक बार दिखेगी विप होगी, बाद में मेल्ट होगी होगी, और ये फैक्ट है, और ये टृत है, इसे एकसेप्ट कर लीजिए, अगर आपके पास है, और आप दूसरा नहीं लेना चाते, तो करते रहे हैं वही है काम, लेकिन मेल्ट हो जाएगी, और अगर लेने काम करते हैं न, वो लोग रखते हैं, मेरे पास ये अगारो का है, इसकी कपासिटी है, 8 लीटर, कफी है और इसमें 10 स्पीड हैं आपर, इसका वैसे कंप्लीट वीडियो मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हैं, लिंक दिस्क्रिप्शन वक्स में दूँगी, ये जो मग है न जाती है, जादा हो तब भी विपो जाती है, इतना बड़ा है, तो आराम से हर मिजर्मेंट का चेक बना सकते हैं, तो ये होते हैं, स्टैन मिक्सर और ये होता है, चौदा सो वाट का, पर कीमत इसकी है 8-9 हजार, तो अगर आप आगे के हिसाब से सोच रहे और पैसा खर्च कर सकते हैं, तो go for this, otherwise आप एलेक्टर बीटर ले सकते हैं, काफी हविये फ्रेंट से बीचे रख रही हूँ, इस तरीके से ये स्टैन मिक्सर आता है, बट मैं जनरली आधा कीजी का केक हो, और मेरे पास टाइम है, तो मैं अपना एलेक्टर बीटर ये उसके साथ फाइदा ह होता है, कि खड़े नहीं रहना पड़ता, क्रिम को विप करने के लिए छोड़ दिया, और मैं अपने तमाम काम कर रहाती हूँ, तो अब आ रही आती है फ्रेंट्स, बीच करने का प्रपर तरीका, तो इसके संग इसके दो ब्लेड जाते हैं, चार आते हैं, इससे आठा भी बुद जाता है, बट मैं वो यूज नहीं करती, और इसके खांचे में आपको ये, फिट करना होता है, इसका ये प्लग है, अच्छी का सी लीड है, तो आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं, और फ्रेंट्स, इस पूरे लाइब में कोई भी ब्रांट प्रमोशन में नहीं कर रह देती हूँ, तो ये हमारा हो गया है, और इसकी बाकी की चीज़े साइड में रख देते हैं, और आप मुझे फ्रेंग्स, आधा-गेजी का केक बनाना है, तो 250 ml वाले कप से आप अपनी क्रीम मेजर कर लीजेगा, अगर आपको लगता है, आपके केक में जहादा क्रीम आप उसके लिए मुझे क्रीम चाहिए, तो मैं क्या करती हूँ, ये मत सोचेगा, मैं बहुत कंजूज हूँ, जब डबा मेरा खतम हो जाता है, तो मैं से फाड़ती हूँ, और स्पेचुला से जितनी भी क्रीम खिच लकती हूँ, खिच लेती हूँ, अब याप ऐसे खर्च किये हैं, ऐसे अगर हर दब्बे में छोड़ूँगी, तो दस डब्बो में तो मेरी खुब सारी क्रीम चली जाएगा, और देखिए, निकलती भी ऐसे, ये देखिए, तो भहिया, मेहनत की कमाई है, बहुत खुन-पसीना भाना पड़ता है, गर्मियों में भी बिना पंखिय की क कमाई है, फेक नहीं सकती, तो ये सारी मैंने इसमें से स्पेचुला से निकाल ले, और आप क्या करते हैं, वो मुझे बताईएगा जरूर, मैं तो कोई भी ये डब्बा हो, किसी चीज का भी हो, खाली हो जाता है, उसको पहले फाड़ती हूँ, चाय क्रीम भी लगा रही वो हस रहा है, क्योंकि मैं ऐसे ही करती है, तो ये कोई बुरी बात नहीं है, इसको कंजूसी नहीं कहिए, इसको स्मार्टनेस भी कह सकते हैं, और हमें क्यों अपनी चीजे वेस्ट करनी, तो ये मैंने क्रीम डाल दिये, बट मुझे लग रहा है ये थोड़ी कम, तो अब मै अपनी क्रीम ले ले, वो डबबा तो मेरा खतम हो गया, मैंने फिक दिया, अभी इस डबबे में से मैंने थोड़ी क्रीम ली है, अब जो बच गया है डबबा, वो कहां रखना है, कैसे स्टोर करना है, तो वापस आप इसको पैक कीजिए, पैक मतलब जो आपने इसका खोला है न, ठकन, ऐसे, उसको वापस इस तरीके से कीजिए, चाहे तो एक स्टेपलर लगा दे, वरना मैं तो कुछ नहीं करती, ऐसे करके, और फ्रीजर, जहां बरफ जमाते हैं, वहां आप रख दीजिए, तो यह थोड़ी से भी जमी हुई है, तो चाकु से मुझे, यह देखे तो इस तरीके से हम काम करते हैं, तो यह देखे 250 ml के करीब क्रीम हो गई है, और अब मैं इसको कर रही हूँ पैक, और चली अपने फ्रीजर में आपको दिखा देती हूँ, कि कहा रखना होता है, तो यह मेरा फ्रीजर है, बाकी की क्रीम भी आप देख सकते हैं, रखी है, औ और यह मैं यहाँ पर रख दूँगी, देखे, और यह मैं बंद कर दूँगी, तो क्रीम को हमने रख दिया है, और अब हम करने स्टार्ट कर रहे हैं, विपिंग, तो विपिंग करने के लिए कोई भी कपड़ा बगर ले लिजे, उसको रखे नीचे बाउल पर, क्योंकि ज क्या भी इसकी ज़ुरत नहीं है, इधर से दिखाती हूँ आपको, so that दिख जाए, और पास कर देती हूँ, यह देखे, अभी मुझे लगटा आपको सभी को दिख रहा होगा, यह देखे, और अब आपको, इसमें 3 स्पीड होती हैं, एक, दो, तीन, मतलब slow, medium and fast, तो सबसे पहले आपको slow, पे करना है, ठीक है, तो अभी आपको sure होगा, तो मैं इसको mute कर दूँगे, और इसे लगबग 2 मिनट के लिए whip करूँगी, तो मैं जो इशारा कर रही थी friends, वो यह था कि एक नंबर की स्पीड पर 2 मिनट तक विप करना है, तो मैंने इसे 2 मिनट तक विप किया है, अब मैं इसको medium स्पीड पर करूँगी, याने कि जो नंबर 2 स्पीड है उस पर, और फिर से 2-3 मिनट तक विप करूँगी, तो 2 मिनट तक पूरा मैंने इसको 2 नंबर की स्पीड पर विप किया है, और अब मैं इसकी final स्पीड पर इसे ला रही हूँ, और क्रीम का texture अभी देखे, कुछ इस तरीके का हो गया है, सॉफ्ट पिका गई है, यह हमारी क्रीम विप नहीं हुई है, बट इसके ice crystals dissolve हो गए है, और यह थोड़ी सी फूल गई है, अपनी जितनी इसकी amount थी उससे दुग नी हो गई है, बट हमें इसको तिगुना चौगना करना है, इसको फूला करके अच्छे से इसकी stiff पिक लानी करना है, बले क्रीम विप हो जाए, टाइम ज्यादा लग जाए, बट वो जल्दी ही melt हो सकती है, और अभी इसके अंदर हम Summers में क्या कर सकते हैं कि melt ना हो, वो भी बताऊंगी, तो अभी skip करके कहीं जाहिएगा मैं इसको high speed पर दो मिनट और विप कर लूँ, तो दो मिनट म आपको क्या करना है, तो ये इसका देखिए, टेक्शर है अभी, और कुछ लोग समझ बैठते हैं कि हमारी क्रीम विप हो गई है, बट देखिए, कोई भी peak इसकी hard नहीं है, stiff नहीं है, इसकी peak जो है वो अभी कर वो रही है, मतलब ये cream अभी विप नहीं हुई है, कुछ लो दिक्कत नहीं है, अब ये stiff भी आजागी और काम भी कर सकते हैं, बट क्योंकि summers में बहुत लोगों को दिक्कत आती है, कि cream विप होती है, मैं तो generally friends कुछ भी add नहीं करती हूँ, और ऐसे ही विप करके अपना काम कर लेती हूँ, क्या करती हूँ, मैं कौनसी tips हैं वो अभी ब और इस से हमारी cream जो है, अपनी ही stage में fix हो जाती है काफी देर के लिए, तो इसकी आप एक चुटकी भर करके इसमें डाल सकते हैं, ठीक है, इसको डालने से फिर whip कर लेंगे, तो काफी देर समय तक ये whip strong रहेगी, stiff भी रहेगी, बट इसकी quantity अगर आपने ज़्यादा डाल ये देखिए, इतना डालना है, तो ये cream का taste खड़ा भी हो सकता है, खटा भी हो सकता है, तो बहुत लोग बोलते भी हैं कि हमारी cream तो खटी हो गई, तो देखिए, इतनी cream में केवल एक चुटकी आपको बता ही गई है, जिससे की taste में फरक नहीं पड़ेगा, थोड़ा ये एक तरीके का stabilizer है, जो cream को लंबे समय तक stable, मतलब fix, stiff peak, पिंगले नहीं, उसको करने में भी काम देता है, और इस पर लिखा भी ice cream improver, मतलब ice cream में भी ये डलता है, so that ice cream लंबे समय तक melt ना हो, तो ये किसी भी brand का आप ले सकते हैं, पूरा नाम इसका sodium carboxy-methyl cellulose होता ह और ये totally vegetarian product है, इस तरीके की packing में आता है, और ये भी आप दो चुटकी इस case में डाल सकते हैं, जैसे मैंने citric acid का बताया था, इसी तरीके से आप इसकी दो चुटकी डाल सकते हैं, एक और दो, बट मैं कुछ नहीं डालूंगे क्योंकि मेरी cream अभी ठीक temperature पर है, melt नहीं होती तो ये आपको दूसरा option बता दिया, और फिर भी आपके पास result अच्छे नहीं आते, तो friends एक आता है, tylos powder, जो की fondant वगरे में use होता है for binding, but cream को भी हम bind कर सकते हैं, लंबे समय तक वो tight बनी रहा है, हमारी design कुछ ऐसी है कि मैं tight cream चाहिए, तो इसकी भी आप दो चुटकी डा कर रही हूँ, मुझे डालने के ज़रत नहीं पड़ती है, but in case आपकी cream melt होती है, आपको problems आती है, तो मैंने आपको ये 3 options बता दिये हैं, अब आपकी choice है, आप इन में से क्या डालना चाहें, but अच्छे result आएं, उसके लिए quantity का धियान रखेगा, ठीक है, और हाँ, कुछ ल में stabilizer use करना है, तो I hope, इस explanation से आपको काफी कुछ मिलिया होगा सीखने का, but still, आपको कहीं लगे ना कि मैं कुछ नहीं डालती हूँ, और हमें बता रही हूँ, तो मैं है आपर एक चुटकी ये देखिए, ये भी इसमें डाल देती हूँ, हाला कि मेरी cream अभी melt नहीं होगी, इसमें डाल देखिए, और देखिए, आपके सामने ही इसको विप कर रही हूँ, तो I hope, अच्छे से समझ में आ गया है, बट फिर भी, ये तीनों चीजों में से आपके पास कुछ भी नहीं है, ना CMC है, ना Citric Acid है, ना Tylose Powder है, तो आप 4-5 बूंद नीबू के रसकी भी इस हलकी रूम टंपरेचर पूर हुई, तो फटा-फट फट जाएगी, क्योंकि आप भी जानते हैं, गरम दूद में नीबू डालते हैं, तो फटता है, तो क्रीम अगर ठंडी हुई, तो नीबू का जो रस है, वो उसको stiff peak में बनाने में help करेगा, बट क्रीम अगर गरम हुई फिर से तीन मिनट तक whip करूँगी, तो टोटल नौ मिनट में ये क्रीम मेरी whip हो जाएगी, और वो भी high speed पर, तो मेरी क्रीम फ्रेंड्स अभी बाकी और भी stages से अभी थोड़ी सी stiff हो गई है, still लेकिन इसकी जो peaks हैं वो तेड़ी है, तो इस stage को भी आप मत समझेगा कि क्रीम whip हो गई है, हो सकता है, ये चार से पांच मिनट अभी और ले, क्योंकि डिपेंड करता है temperature पर, अगर winters होती ना, ते तीन मिनट पहले whip हो जाती, बट अभी गर्मिया चल रही है, टाइम थोड़ा ज्यादा भी लगता है, क्योंकि क्रीम क्या है, विप करते करते हल्की गरम हो सकता है, आपको और भी तेज गर्मी में इसको इस स्टेज पर ले जाकर के फ्रिज में रखना पड़े, जब ये ठंडी हो जाए, फिर आपको whip करना पड़े, अभी इतनी गर्मी नहीं है, तो काम चल जाएगा, बट मैं आपको ऐसे आतियात बताती हूँ, कि अगर आपक को पलटने से नहीं गिर रही है, लेकिन ये भी एक करेक्ट साइन नहीं है कि क्रिम विप हो गई, अभी भी मुझे इसका जो टेक्ट्चर है, वो सॉफ्ट दिख रहा है, पास से आपको दिखाती हूँ, ताकि आपको थोड़ा अंदाजा हो, ये क्रिम भी प्रॉपरली वि करने से तो हमारी क्रिम विप हो गई है, वो भी एक करेक्ट तरीका नहीं है, वो तो है ही, लेकिन टेक्ट्चर भी देखिए, स्पेचुला से उसकी पीक्स देखिए, अभी मैं आपको करेक्ट स्टेज पास लाकर करके दिखाऊंगी, बट दो तीन मिनिट मुझे अभी भी ताइटनेस देख रही है, और अभी आप इसका टेक्ट्चर देखिए, अब देखिए, इसकी पीक्स एकदम खड़ी हुई है, बाउल तो पलटने से तब भी नहीं गिर रही थी, अब भी नहीं गिर रही है, बट टेक्ट्चर देखिए आप, और बीच में आपको एक बर इस तरीके से क्रीम को मिक्स कर देना है, कि कहीं अगर कौने पर क्रीम रहे गई है, बिना विप की हुई, या मैल्टेट पार्ट रहे गया है, वो भी अंदर चला जाए, क्योंकि क्या होता है, जब हम इसको पाइपिंग में भर रहे होते हैं, डेकोरेशन के लिए, तो इस साथ ये मिलके भी पूरी मेल्ट हो जाती है, और टेक्शर डिजाइन खराब हो जाता है, इसको एक बार मिक्स जरूर कर लें, हाला कि मेरी क्रीम प्रॉपरली बढ़िया से विप हुई है, बट स्टेल आपको मैं दिखा रही हूँ, ये प्रॉपर तरीका है फ्रेंड्स, ज तो फाइनली फ्रेंड्स, मैंने इसे और तीन मिनिट विप किया है, और अब ये पर्फेक्ट है, अब देखिए, तुरंत आप इसे यूज़ करना चाहें, कर सकते हैं, बट अगर गर्मिया ज़्यादा है ना, क्योंकि आज मैं स्पेशल फोकस गर्मियों पे दे रही हूँ क्योंकि उसी समय दिक्कत आती है, तो आप इसे as it is, फ्रिज में फिर से रख दें, और अपने बाकी के काम करें, नौजल निकालने का है, पाइपिंग बेक्स को निकालने का है, तो ये थोड़ी देर और ठंडी हो जाए, और आप परफेक्ट तरीके से काम कर पाएं, तो इन कामों में जुड़े हैं, अपनी expertise दिखाने के लिए, शार्क टैंक गुज गया है मेरे अंदर, अपना अच्छा दिखाने के लिए, कि ये फालतू की चीजे होती है, citric acid, tylos powder, cmc, इनसे कुछ नहीं होता, देखें, मैं भी बोल रही हूं कि मैं खुद यूज नहीं करती हैं, तो अगर ये कर देती हैं, और हमारी cream melt हो रही है, तो हमें इने use करना चाहिए, बट अगर आपका मेरे जैसा काम है, आपकी cream melt नहीं होती है, आप इसे manage कर लेते हैं, तो मैं नहीं कहूंगी कि आप इने use कर रहे हैं, और हाँ friends, एक चीज और, ये वैसे class लंबी हो गई आज ही इसको बताऊंगी, तभी आपको help करेगी, देखिए, बीच-बीच में क्या होता है, हम piping bag से काम कर रहे होते हैं, तो हमारी cream का texture पतला होता है, ज़्यादा तर कब होता है, जब पीछे की cream आ रही होती है, क्योंकि हातों की गर्माट से piping bag में बहुत देर तक वो ठीक हो जाएगी, ऐसा नहीं कि वो बेस्ट हो गई, बट आपको काम अच्छे से हो जाए, melted part आपको कम मिले, इसके लिए आप ये tip follow कीजेगा, ये मैं करती हूँ, piping bag में भरती हूँ, पूरा design वाली nozzle ये color वाली cream भी है, क्योंकि हम color डालते हैं तो वो भी liquid content है, फिर बले हम और मैं यही करती हूँ, इसलिए मैं और भी चीजे इसमें कुछ हैड नहीं करती, क्योंकि मेरी भागदाड यही है friends, काम कर रही हूँ, लगा कि cream melt हो रही है, तुरंत जाके फ्रिज में रखा, piping bag से काम कर रही हूँ, ये बाउल यहां पड़ा हुआ है, तुरंत बचे को अ मैं भी चाहती हूँ, कि आप भी अपने काम में आगे बढ़ें, अगर आप चैनल चलाते हैं, तो इस तरीके से आप अपने चैनल पर भी अपनी टिप्स को अपने तरीके से share कर सकते हैं, so that जो आपके साथ जुड़े हैं, हो सकता है, आपके संग जुड़े हो, मेरे संग न जुड़े हो, वो आपके viewers हैं, तो आप उनको अपना best दीजिए, मैं तो आपको अपना best दे रही हूँ, तो बस इसी भावना के साथ ये video बनाया था, और कोई मेरा ऐसे उद्देश नहीं था, किसी को गलत नहीं बताना था, कि वो जो बोल रहा है, वो सही है, या मैं जो ब benefit है, और कौन सा उनके लिए नुकसाएंगे है, तो please friends, बहुत ही महनत से video बनाये है, इसको like, share, subscribe कर दीजेगा, हाथ जोड़ करके विंती है, और channel पर नहीं है, तो channel को भी subscribe करके, side में जो bell icon है, उसे press कर दीजेगा, ताकि आपको notification मिल जाएं, और अब आगे आने वाले videos में बहुत कुछ नई-नई चीजे, गर्मियों में, fondant से लेकर, cream से related, कैसे काम करना है, flour कैसे बनाना है, cream melt हो जाए, तो क्या करें, बाद में, क्या गड़वड, धड़वड सब, सब कुछ सिखाऊंगी, जो मेरे संग होंगी, सब आपके साथ, as it is, mirror की तरह clear करके दिखाऊंग झाल